आज बड़े दिनों के बाद baingan ke palite बना रही हूँ, क्योंकि समर में तो विंटर जैसे बैंगन ही नहीं मिलते, फिर भी खाने का मन किया तो आज बना दिया। इस सब्जी के लिए हमें बहुत कम चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पर मैंने तीन चार चम्मच जितना बेसन ले लिया है। मैंने यहाँ पर नॉर्मल बेसन का ही यूज़ किया है, इसे भून कर लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब हम उसमें ऐड करेंगे हींग, हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और आमचूर पाउडर। अगर आपके पास ये ना हो तो उसकी जगह आप थोड़ा सा चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हो, थोड़ा सा नमक और हरा धनिया। अब हमें इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हम जो धनिया यूज़ करेंगे वो थोड़ा सा भी गीला नहीं होना चाहिए। बैंगन के ऊपर कोट करने के लिए मसाला रेडी है। अब हम एक बैंगन ले लेंगे। समर में इतने अच्छे बैंगन नहीं आते जैसे विंटर में आते हैं। इसे हम स्लाइस में कट कर लेंगे। आप अपने हिसाब से इसे पतला या मोटा रख सकते हो। अब चाकू की मदद से हल्के हल्के कट लगा लेंगे ताकि मसाला अंदर तक चला जाए। हमें यहाँ पर ज़्यादा डीप कट नहीं लगाने हैं। तो चलिए अब हमने जो मसाला बनाया है उसमें इस बैंगन को अच्छे से कोट कर लेंगे। हमें दोनों तरफ से इसे अच्छे से कोट कर लेना है। अब जो एक्स्ट्रा मसाला है उसे हम निकाल लेंगे। देखो बैंगन को हमने अच्छे से कोट कर लिया है। अब इसे 10 मिनट के लिए ढककर साइड में रख देंगे। आप देख सकते हो बैंगन के मॉइस्चर की वजह से मसाला कैसे अच्छे से चिपक गया है। अब हम एक पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे। जब वो हल्का सा गर्म हो जाए तो जो हमने मसाला कोट करके बैंगन रखे थे उसे पैन में रख देंगे। यहाँ पर गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है, तभी जो ये बैंगन है वो अच्छे से पकेंगे। जब ये एक तरफ से थोड़े से क्रिस्पी हो जाए तब हम उसे पलट देंगे। मेरे घर में इस बैंगन को सब क्रिस्पी खाना पसंद करते हैं, इसीलिए मैं इसे लो फ्लेम पर पकाती हूँ ताकि वो क्रिस्पी भी बने और अच्छे से पक भी जाए। मैंने यहाँ दूसरी साइड तवे में भी बैंगन को रख दिया है ताकि सारे बैंगन एक साथ हो जाए। आप देख सकते हो तवे में कितने सारे बैंगन एक साथ आ गए हैं। सारे बैंगन को हमें एक एक करके पलट पलट कर सेकना है, तभी वो दोनों तरफ से अच्छे से क्रिस्पी होंगे। यहाँ पर हमारे baingan ke palite बनके रेडी हो गए हैं। आप देख सकते हो ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं और सच में ये बहुत ही क्रिस्पी बने थे। देखकर ही मुंह में पानी आ जाए ऐसे baingan ke palite बनके रेडी हुए हैं। है ना बहुत ही इजी और इंस्टेंट रेसिपी। इसे baingan ki katli और baingan bhaja भी बोलते हैं। हमारे यहाँ इसे रोटी और दाल चावल के साथ खाया जाता है। ये इतना टेस्टी होता है कि अगर रोज़ खाने को मिले तो भी अच्छा लगेगा। एंजॉय।